क्या आरे सफीद कुछते वाले किसा स्रिफ प्री में मूवी देखेगी या उसके साथ लाइफ सच करने का इरादा है देखते हैं वो मुझे और कितना बर्दाश करता है क्या चीज आर उपर से नीचे तक मस्ट चीज आर अकेली पिक्चर देखोगी भाईया को नहीं ले जाओ अरे डार्लिंग मेरी दाड़ी नहीं चुपेगी ते रखो आच्या रुप जाए चल्डे आवाने दे क्या हर बार ये छोटा रीचाज लिकर आजाती हो इंदु का है वो लड़के मुझ पर बहुत गंदे कमेंट्स कर रहे हैं कौन क्या या या ये इंडिया का फ्यूचर है देश को डुबाएंगे इंदु बहुत गंदे वर्ट्स करें थे यार देखो एक कान से सुनने का दूसरे कान से लिकाल देने का अब इंदु कब आएगी बताओ न प्लीज अब इंदु नहीं आएगी क्या क्योंकि उन्हाने लेकिन ये तो बहlawत आंबाद क्योंकि ये पह पारिका इंदु के बार में कमेंट करें ये इंदु के पार में कमेंट करने की तरी रही मात कैसे अरे जाम आप किया, अरे बोला इसको बाइट नहीं करने का अरे बोल, बोल क्या बोला था इंदू के बाद, बोला मेरी इंदू को छेड़ेगा क्या रहे, तेरे रोने से इसे कोई फर्टने बड़ा, पर जब इंदू का नाम ले तो ये खत्रो का खिलारी बन गया ये तो प्यार में डूप चुका है, इसे कब बताएगी कि तू ही इंदू है, वहार रहा है, कब आप में हट्डी मत बनो, इसके बाद कभी इंदू का नाम मुह से लिया ना तो फोड़ू, देखा, सब की पीप मार दी मैंने, अब तो इंदू को फोन करके बता दू कि मैं उ अल्रडी फोन कर दिया है, थैंक्यू, वह तमसे पार्क में मिलेगी, अचा सुरो, वह पक्का आएगी ना, शौर शौर, ओके, ओके, ऐ बुलू-टॉप, शे इल डेफिनेटली काम ना, पक्का, पक्का है, ओके, कुछ थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन कीजिये क्यों अब इंदू जितना अच्छा नहीं है मगर तुम्हारा फिगर उतना बुरा भी नहीं है जैसे तुम मेरे करीब हाओगी इंदू माइट कम शी माइट इंदू माइट कम शी माइट इस सम्थिं बेट्वीन अब बहुत जाता उससे नहीं चला तो क्या तुम पॉकेट मनी देने वाले हो और नहीं मैं तो बस एसे ही पूछ रहे थी बैंक बैलेंस वगयर आपके डलवा देंगे नहीं मिलेगा ना इंदू की दोस्त हैं इंदू की सीय कितनी इंक्वाइडी करती है अच्छा ये बताओ इंदू स से पहले तुम्हारे कितने अफैर थे अफैर्स नहीं थे क्या अफैर्स मतलब उस टाइप के ना लव अफैर्स नहीं थे ऊस टाइप के मतलब उस टाइप के मतलब आपके देना पड़ेगा हर चीज का प्राक्टिकल नहीं हो सकता समझ गई वैसे मेरे बार में तुमारा क्य मैं तो भूली गई, उसने मुझे दूसरे गार्ण बुलाया था वोकल कहीं की अब और उसे कितना तरपाएगे, क्या है विदेना कि तू ही इंदू है ऐसा चांस सबको नहीं मिलता, काय का चांस अपने प्रेमी के आखों में अपने लिए हर पल एक इंतिजार एक चाहत देखने का चांस जैसे वो मुझे तलाशता है, जैसे वो मेरी फिक्र करता है जैसे वो कहानिया बनाता है कुछ-कुछ होता है मार ही डालोगे यह मेरे दोस्त का बेटा रगुवीर है यह हमारे जायदार वापस करने आया है बेटा इंदू, जब हमारे गेस्ट हाउस की इतनी अच्छी देखभाल है तो हमारे महल की देखभाल कितनी अच्छी होगी तुम्हे वहाँ एक राजकुमारी की तरह देखने का मेरा सपना पुरा हो जाएगा क्या सोच रही है मुझे उस जायदात के बिलकुर फिक्र नहीं है क्योंकि डाड़ी के चेहरे पर जो खुशी है वो मेरे लिए किसी जायदात से कम नहीं थैंक्यू फेरी मच इट्स ओके अंकल, हाँ, तो देर किस बात की? चलो महल चलते है इतनी जल्दी, एक अफ़ते बात चलते है अभी मेरा कुछ इंपोर्टन काम बाकी है कैसा काम? एक्जैम्स तो पिनिश होने दीजे ठीक है पिनिश होने दीजे अगहोरा उसके लिए पागल हुमें पर अभी तक उसे चूब ही नहीं पाया जैसे ही उसके करीब जाने की कोशिच करता हूं लगता है किसे ने गर्दन उड़ा दिये कैसा डर है ये मेरा जी करता है इनी हाथों से उसका कला कोड़ दू दिल में उसके लिए नफ्रत की आग भरी है वो कौन है जो हमारे बीच में दिवार है उसका उत्तर चाहिया गोरा ऐसी कोई बात नहीं जिसका उत्तर अगोरा के पास ना हो रगवीर काम वासना ये आज की नहीं चार सो वर्षों से ये भूक अधूरी है चार सो वर्ष पूर तू इस उदैगड का सैना पती था ये है तेरे पूर्ष जन्म की कहानी चार सो साल बात भेर से किसी का जन्म हुआ है लगता है इसकी रात के उत्री नहीं है मूर्ख भालक कई शताब्दियों से उदैगड का इतिहास इस क्रंथ में है ये है वहां की राजगुमारी मैत्रा कुछ याद आया अर जो इसके फ्रेम में पागल होकर मर गया था हो था रणदेव यानि के तू उसी फ्रेम के कारण तुझे पुनर्जनम लेना पड़ा उसी वासना की तडप में उसे पाने के लिए तू पागलों की तरह इदर उदर बढग राए तुमारी तरह इक और भी है जिसने उस राज कुमारी को पाने के लिए पुनर्जनम लिया है जब तक वो जीवित है तू कभी उसे स्पर्ष नहीं कर सकता अगर तू अपना प्रेम पाना चाहता है तो तुझे उस दूसरे प्रेमी को मारना होगा मैंने इससे पहले से कभी नहीं देखा ये मुझे कहां में लेगा जिस लड़की के कारण तुने इस धरती पर जनम लिया वही तुम दोनों के मिलन का कारण बनने वाली है पूर जनम की तरह उसी के लिए तुम आपस में लड़ने वाले हो इससे पहले मैं उसे खत्म कर दूँगा तुम दोनों से पहले ये प्रकरती तुम दोनों को पहचान लेगी जब तुम दोनों आमने सामने आओगे अशु और पक्षियों में हल्चल मत जाएगी ओ सूर्य का गुला भस्म होकर काला पढ़ जाएगा और जो ज्वाला उम्खी की तरह उसका लावा बनकर बहार आएगा भई होगा फैरा सलीम भाई दोचाय कड़क सुनना भाई ये पुलिस के गोड़े कितने हैंसम लगए ना अगर मैं इन पर बैठकर इनने तगड़क तगड़क भगाऊंगा तो आसमान से परिया भी नीच आ जाएगी अब एक गधे की दुम तू घोड़े पर बैठेगा तेरा बाप भी अभी घोड़े पर बैठा था क्या पकामत चाय पीने दे यार मैंने बचपन में कुत्ता बिल्ली घोड़ा सब की सवारी किया साले कुत्ता बिल्ली और घोड़ी की सवारी में फर्क होता है ओ मुझे तो लगा सब एक है पर तेरी घोड़े की सवारी करने में इतनी फटती क्यों है फटती नहीं है मुझे पसंद नहीं है यार, आजकल लोग race, cars और bikes चलाते हैं, वहाँ घोडे पर बैठने वाला गदा वस तू ही हो सकता है, गदा, that means donkey, मेरे साथ रहकर इस गदे को पता ही नहीं चला कि ये गदा बन गया है, लेकुब, हिंदू किसी लड़के के साथ बहुत भूमती है, उस हेलो बॉस, आकर यहां बैठ जाओ ना, ए नाम क्या है तेरा, बिग बी, कौन सी नाटक कंपणी से आया तू, अबे तुछ से पूछ रहा हूं, कौन सी ड्रामा कंपणी से, राम लीला करके आया है, क्या, कलरफुल शेरवानी, पगड़ी, लॉकेट, पर दिखता बीच का है तू, सूट नहीं करता है, वैसे इस गेटब में नौकरी पकी है तेरी, परड़े हजार फिक्स होगा इसका, फाइफ स्टार होटेल में दर्बान की नौकरी के लिए अपलाए कर दे जॉब लग जाएग हम वार जाए फथ हो इंडू इस नमबर पर वहुथ फोन करती है अनून? हलो, औफन है एक पर एक सिंफ्री? ईसले ही दस काशले ह। कॉया Studios दुम कर दडारों चादरों कादरों चादारों कादरों Sisters ध Bridge किन भखाता दे शांत रहना, खाई है हुआ! तू नहीं सुझेगा सुन तो ऩू, मेरी बात तो सुन या, नहीं सुनिया, या लगत्ब पना फॉन बुल गया है अगोरी ने जैसा कहा था वैसा तो कुछ नहीं है शायद यह वो लड़का ना हो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता इंदू के हर करीबी को मरना होगा